नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सचिन, आप देख रहे हैं Sachin Ka Kitchen और आज हम बनाने वाले हैं भरवा करेले की सब्ज़ी। यूँ तो भरवा करेले की सब्ज़ी बहुत तरीके से बनाई जाती है, लेकिन आज इस सब्ज़ी को हम बनाएंगे आलू की स्टफिंग के साथ, जो कि बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी।
तो bharwa karela बनाने के लिए यहाँ पे हमें पाँच करेलों की ज़रूरत होगी और कोशिश करें कि सारे करेले एक बराबर हों। इन करेलों को आपको इस तरीके से पिलर की मदद से इसे छील लेना है और आप जितना पतला इसे छीलेंगे उतना ही ज़्यादा ये जल्दी पकेगा, यानी कि जितना आप इनकी बाहरी ये परत को निकालेंगे ना, ये उतना ही जल्दी पकेगा। बहुत ज़्यादा मोटा आप इसे रख देंगे तो इसे पकने में टाइम लगेगा। तो ये आपके ऊपर है कि आप इसे कितना पतला छीलते हैं। तो इसे हमें अच्छी तरीके से छील लेने के बाद अब हम इसमें कट लगाएंगे, यानी कि ऊपर और नीचे के भाग को पहले हम काट लेंगे। बहुत थोड़ा-थोड़ा सा काटना है, बहुत ज़्यादा आपको इसे नहीं काटना है। फिर हम बीच से इसमें चीरा लगाएंगे, जिससे कि इसके अंदर के जो बीज होते हैं उसे हम बाहर निकाल सकें और इसी में हम आलू की स्टफिंग को डालेंगे। तो पहले हम इन बीजों को निकाल लेते हैं। बीजों को अच्छी तरीके से निकाल लेने के बाद सारे ही करेलों में से इसी तरीके से हम बीजों को निकाल लेंगे। तो सारे ही करेलों में से हमने बीज को निकाल लिया। अब स्टफिंग बनाने के लिए यहाँ पे हमने तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है। तेल जब गर्म हो जाए तो इसमें हम थोड़ा सा जीरा डालेंगे। जीरा डालने के साथ ही यहाँ पे कटे हुए प्याज को हमें डाल देना है। तो ये हो गए कटे हुए प्याज। इसे हमें थोड़ा सा पकाना है, यानी कि ट्रांसलूसेंट हल्का सा कर लेना है। उसके बाद हम इसमें अदरक, मिर्च और लहसुन सारी चीज़ों को एक साथ पीस लेंगे। तो ये देखिए इसकी क्वांटिटी है। इन सारी चीज़ों को आपको पीस के इस तरीके का पेस्ट बना लेना है और फिर इसे हमें प्याज के साथ अच्छी तरीके से पका लेना है। करीबन एक से डेढ़ मिनट तक आपको इसे पकाना है। फिर इसके बाद इसमें हम अपने सूखे मसालों को डालेंगे। तो मसालों में हल्दी, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर और इसके साथ ही धनिया पाउडर और इसके साथ ही यहाँ पे थोड़ा सा गरम मसाला। इन सारी चीज़ों को डालने के बाद इसमें हम डालेंगे पंचफोरन का मसाला। तो ये देखिए, ये होता है पंचफोरन और इसे ही हमने पीस लेना है और पीस लेने के बाद ये पाउडर आपको मिलेगा और इसका तीन छोटे चम्मच हमें इसमें डाल देना है। तो ये पंचफोरन का मसाला बहुत ही ज़रूरी होता है। ये जो कलौंजियाँ होती हैं या स्टफिंग जो हम बनाते हैं या कोई भरवा सब्जी बनाते हैं उसके लिए। तो यहाँ पे हमने थोड़ा सा नमक डाल दिया, साथ में ही आलू डाल देंगे और आलू को आप चाहें तो थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे आलू को हमें साइड से भी इसे देना है, साइड से भी डिश में रखना है, इसलिए यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ज़्यादा आलू का यूज़ किया है। तो सारी चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स कर देना है, मिला देना है। एक से डेढ़ मिनट इसे आप पका लीजिए और ये आपका मसाला बनके बिल्कुल तैयार हो जाएगा।
थोड़ा सा आप चाहें तो इसे चटपटा बनाने के लिए यहाँ पे अमचूर पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो अमचूर पाउडर डाल के बस इसे मिक्स कर दीजिए और इसे अब हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं। तो एक प्लेट में मैं इसे निकाल के रख लेता हूँ। अब इसके बाद का प्रोसेस क्या है कि यहाँ पे अब हमने जो करेले को पील करके रखा हुआ था, इसमें थोड़ी सी हल्दी और नमक डाल देंगे, जिससे कि ये थोड़ा सीजन हो जाएगा। इसके बाद आलू का जो हमने मसाला बनाया है, आलू का मसाला जब ठंडा हो जाए तो इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें इसकी स्टफिंग को हम भर देंगे और सारे ही करेलों में अच्छी तरीके से स्टफिंग भर देनी है आपको। और भर देने के बाद इन स्टफिंग को ये बाहर ना निकले, इसके लिए हमें क्या करना है कि घर में जो सुई धागा वाला धागा होता है ना, बस उसी से आपको इसे अच्छी तरीके से बांध देना है, इसे पैक कर देना है कि जब हम इन करेलों को फ्राई करें तो इसके अंदर की स्टफिंग बाहर ना निकले। अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा बेसन डाल सकते हैं स्टफिंग में, जिससे कि ये जो स्टफिंग है बाहर नहीं गिरेगी और ये बढ़िया सा ड्राई भी रहेगा। अगर आप इसे डीप फ्राई करना चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे इन करेलों को मैं सैलो फ्राई करूँगा। तो ये हो गया, हमने इसे धागे से अच्छे से बांध दिया है और इसी तरीके से हमें ही सारे ही करेलों को अच्छी तरीके से धागों में इस तरीके से बांध देना है, जिससे कि इसकी स्टफिंग जो है वो बाहर ना निकले। तो यहाँ पे ये जो मसाला बचा है इसे हम साइड से रेसिपी में देंगे। अब यहाँ पे इसी हांडी में ही मैं थोड़ा सा तेल डाल के इसे मैं सैलो फ्राई करूँगा। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। सैलो फ्राई करने के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे करेलों को इस तरीके से हम धीरे-धीरे पकने देंगे। हो सके तो आप ढक्कन हल्का सा लगा दीजिए, पूरा बंद मत कीजिएगा, ढक्कन को लगा दीजिए जिससे कि ये स्टीम से भी पकती रहे। 10 मिनट एक तरफ से पका लेने के बाद इसे हम पलट देंगे और पलट देने के बाद दूसरी तरफ से भी हम 10 मिनट इसे पकाएंगे। इस प्रोसेस से थोड़ा टाइम ज़रूर ज़्यादा लगता है, लेकिन करेलों का टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आता है और ये अंदर से बिल्कुल पके हुए होते हैं। अगर आपको ज़रूरत हो तेल की तो आप बीच-बीच में तेल डालते रहें। हल्का सा अगर आप चाहें तो तेल को गर्म करके भी डाल सकते हैं। 10 मिनट से दूसरी तरफ से भी पका लेने के बाद आप इसे चेक कर सकते हैं कि आपके करेले तैयार हुए या नहीं। करेले आपके तैयार हुए या नहीं, ये इस बात पे भी डिपेंड करता है कि करेलों को आपने कितना छीला था। अगर आप इसे अच्छी तरीके से पूरा छील देते हैं तो ये 10 मिनट में ही तैयार हो जाएंगे। अगर आप मोटा इसे पील करते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा पील नहीं करते हैं, तो इसमें आपको एक तरफ से पकाने में 20 मिनट लगेगा, यानी दोनों तरफ से आपको पकाने में 40 मिनट भी लग सकते हैं। तो इसी तरीके से आपको करेलों को अच्छी तरीके से पका लेना है, बिल्कुल नरम कर लेना है और नरम करने के बाद ये आपका bharwa karela बनके तैयार हो जाएगा। तो इसी तरीके से ढकते हुए धीरे-धीरे इसे पकने दें और ये जो karela तैयार हो जाएगा इसे हम साइड में निकाल लेंगे और उसके बाद हम इन करेलों से पहले धागे को अलग करेंगे। तो करेले हो चुके हैं तैयार। अब इसको प्रेजेंट करने के लिए यहाँ पे एक प्लेट में मैंने जो आलू की स्टफिंग बची थी उसे हम ले लेंगे, निकाल लेंगे और उसके बाद करेलों से हम धागे को पहले अलग कर लेंगे। तो यहाँ पे एक कैंची की मदद से मैं इन धागों को काट लूँगा, जिससे कि धागे को निकालना आसान हो जाए। धागे को हम निकाल लेंगे और उसके बाद एक के बाद एक ऊपर इस तरीके से मसालों के ऊपर हम करेलों को रखेंगे और सजाएंगे। इन स्टफ़ किए हुए करेलों के साथ ये जो आलू का मसाला है ये भी बहुत ही अच्छा लगता है, तो इसीलिए मैंने इसे थोड़ा एक्स्ट्रा बनाया था। आप भी इस तरीके से बना के देखिए, बहुत ही बढ़िया लगेगी आपको ये करेले की, ये भरवे करेले की सब्ज़ी। उम्मीद करता हूँ रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करेंगे। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। Thank you so much.